तो दोस्तों, भारत की सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कंपनी टाटा ग्रुप के मालिक रतन टाटा जी ने एक सपना देखा था कि हर भारतीय के पास अपनी एक पर्सनल कार हो, जिसके लिए उन्होंने एक लाख रुपए में बनने वाली Tata Nano को 10 जनवरी 2008 में लॉन्च किया था, जहां पर Tata Nano ने कुछ समय तक अपनी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी दी, लेकिन उसके बाद उसमें कुछ दिक्कतें आने लगी और कंपनी ने 10 साल बाद यानी 2018 में Tata Nano के प्रोडक्शन को पूरी तरीके से बंद कर दिया। लेकिन एक लाख रुपए में बनने वाली इस कार की तारीफ भारत सहित पूरी दुनिया में की गई थी, क्योंकि ऐसा कॉन्सेप्ट पहले किसी ने नहीं लॉन्च किया था। लेकिन Tata Nano के उसी कॉन्सेप्ट को अब टाटा फिर से ला रही है, जहां पर Tata Nano के इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च किया जाएगा। हाल ही में हुए यूक्रेन और रूस युद्ध की वजह से पूरी दुनिया में पेट्रोल और डीजल के प्राइस बढ़ गए, जिसके चलते इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लोगों ने बहुत तेजी से अपनाना शुरू कर दिया, जिसके कारण भारत में भी बहुत तेज़ी से इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट ग्रो करने लगा और अब कंपनियों के अंदर कंपटीशन आ चुका है कि वो सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार लाएंगी, जिससे भारत के अंदर ज़्यादा बिक्री हो सकती है। तो इसी के चलते अब Tata Nano के इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च किया जाएगा, जो तीन लाख रुपए से भी कम के प्राइस में लॉन्च होगी। जहां पर कुछ रिपोर्ट्स का मानना है कि इसको नियो ईवी का नाम भी दिया जा सकता है और अभी इसे बेंगलुरु स्थित last mile mobility services, Sainik pod seat and go all electric mobility service में विकसित किया जा रहा है। जहां पर Tata Nano के इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च करने की कोई भी क्लियर डेट नहीं बताई गई है, लेकिन इसको बहुत जल्द लॉन्च किया जाएगा। वहीं टाटा ने हाल ही में Tata Avinya, Tata Nexon EV Max और कर्व ईवी जैसे कॉन्सेप्ट को भी लॉन्च किया है, जिनको 2025 में एग्जैक्टली लाया जाएगा। वहीं बात की जाए टाटा अविन्या के बारे में, तो ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस कार रहने वाली है इंडियन मार्केट में, जो सिर्फ 30 मिनट चार्ज करने पर 500 किलोमीटर तक की रेंज बैकअप देने वाली है। वहीं टाटा ने डिसाइड किया है कि भारत के अंदर बहुत सारी इलेक्ट्रिक कार्स को लॉन्च किया जाएगा कुछ सालों में, लेकिन उनको लॉन्च करने से पहले उनमें यूज़ होने वाले battery management system, controller, motor और भी जितने कंपोनेंट्स का यूज़ किया जाता है उनका प्रोडक्शन भारत में किया जाए, जिसके लिए कंपनी बैंगलोर, गुजरात और भी भारत के कई राज्यों को टारगेट कर चुकी है, जहां पर अपने स्पेशली सेमीकंडक्टर और बैटरीज का प्रोडक्शन करेगी। क्योंकि टाटा का मार्केट ना सिर्फ भारत है बल्कि ग्लोबल है, इसलिए बड़े पैमाने पर एक्सपोर्ट करने के लिए इन चीज़ों को तैयार किया जा रहा है। तो Tata Nano के आने वाले इस कॉन्सेप्ट के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और कितने लोगों ने Tata Nano को पर्सनली ड्राइव किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।